जय हिंद दोस्तों। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं बस आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से जो भी T R E two point O से selected हैं, 2.0 से जितने भी selected शिक्षक हैं, उनके लिए बड़ी अपडेट मैं इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं। और आप जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B P S C T R E 2.0 से जितने भी selected शिक्षक हैं उनके लिए इस वीडियो के माध्यम से बहुत बड़ी अपडेट मिलने वाली है। अगर मैं बात करूं B P S C T R E 2.0 के selected शिक्षकों के बारे में, तो नवादा का जैसा कि विद्यालय पदस्थापन पत्र को लेकर लेटर जारी हुआ था, ये आप लोगों ने देखा होगा। और मैं अगर बात करूं अदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं B P S C T R E 2.0 से selected सभी शिक्षकों के लिए। तो देखिए, ऐसे में हाल फिलहाल में जो आज का नोटिस जारी हुआ था नवादा के तरफ से, जिसमें बताया गया था कि विद्यालय पदस्थापन पत्र 2 फरवरी और 3 फरवरी को उनके मिलने वाले हैं। तो विद्यालय पदस्थापन पत्र जैसे ही आपके मिलेंगे तो उसी दिन आप लोगों को ज्वाइन करना है और उसी दिन से आपके सैलरी बनना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ऐसे में 33 के आसपास ऐसे ज़िले हैं जिनका अभी तक school aawanton ही नहीं हुआ है। तो दोस्तों इसमें क्या किया जाए, इसमें इन बच्चों की क्या गलती है जो इनका अभी तक बीआरसी में ही रखा गया और बहुत सारे इनके ही साथ, अ, selected टीचर हैं वो अब सैलरी उठाना प्रारंभ कर देंगे। और इनका सैलरी अब देखिए, जैसे हम लोग यहाँ पे मानते हैं 2 फरवरी और 3 फरवरी नवादा के ज़िले का, ये मैंने आपको लेटर दिखाई दिया हूँ, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगा, वहाँ से भी आप लोग जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो 2 और 3 फरवरी 2 दिन डेट रखा गया विद्यालय पदस्थापन पत्र लेने का। तो ऐसे में देखिए उसमें साफ-साफ लिखा रहता है और मैंने टी आर ई 1 का भी सैंपल दिखाया कि 2 दिनों के अंदर किसी भी हाल में आपको ज्वाइन करने हैं। तो जैसे ही विद्यालय पदस्थापन कर लेते हैं, जैसे ही विद्यालय आप लोग ज्वाइन कर लेते हैं, तो उसी दिन से आपके सैलरी बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ऐसे में बहुत सारे 33 ऐसे ज़िले हैं जो अभी तक बीआरसी में ही, जिनका अभी तक school aawanton नहीं हो पाया है, तो उनका तो सैलरी अभी नहीं बनेगा और उनके साथ ही जो selected हैं उनका तो सैलरी अब बनना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि 2 और 3 फरवरी को वो ज्वाइन करेंगे तो 2 और 3 से ही उनके सैलरी बनना स्टार्ट हो जाएंगे। 2 से 3 से सैलरी बनेगा और साथ में 10 मार्च के अंदर उनको सैलरी भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। लेकिन हम लोग मानते हैं कि 33 अदर डिस्ट्रिक्ट वाले हैं जिनका अभी तक school aawanton ही नहीं हुआ है, इनका मान लेते हैं कि हम लोग 2 से 3 दिनों, 3 फरवरी से 4 फरवरी तक सभी ज़िलों का aawanton होगा या मैक्सिमम 5 फरवरी तक। तो दोस्तों अगर ये ज्वाइन करते हैं 10 फरवरी तक तो इनका तो 7 दिनों का सैलरी छूट रहा है। तो ये दोनों में क्यों किया जा रहा है, तो ये मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के लिए शेयर करने वाला हूं और इससे रिलेटेड मैं आज तो दोस्तों ये प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो रहा है और बहुत सारे बच्चे का मेरे पे कमेंट आया था कि सर मैं अभी तक बीआरसी में हूँ और मेरा दोस्त जो है वो फाइनली कल school ज्वाइन करने वाला है और कल से उनका उसका सैलरी भी बनना स्टार्ट हो जाएगा और मैं अभी तक बीआरसी में हूँ, अभी तक ना मेरे school aawanton से रिलेटेड कुछ भी अपडेट्स है।
तो ऐसा क्यों? तो इसी को लेकर मैं दोस्तों आप सभी के बीच ये वीडियो लाया हूँ और साथ ही आज हम लोग ट्विटर पे डायरेक्ट ए सी एस के के पाठक को जो है वो हैशटैग लगा के उन पे हम लोग ये नोटिस, ये मेल करेंगे और आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और साथ ही ट्विटर अकाउंट, देखिए ट्विटर अकाउंट जो आपके स्क्रीन पे दिख रहे होंगे इसमें आप लोग ज़रूर जुड़िए, क्योंकि ट्विटर जो है वो बहुत ज़्यादा काम का है और जो भी जितने बड़े बड़े पदाधिकारी होते हैं वो ट्विटर का ज़रूर यूज करते हैं। तो ट्विटर के थ्रू ही हम लोग इस पर बात करेंगे और साथ ही मैं कोशिश करूंगा, प्रयत्न करूंगा कि आज सभी का जो है डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट भी लेटर जारी किया जाए, ताकि ये भी चलिए एक दो दिन लेट तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ तक हम लोग देख लेंगे। तो यहाँ पे अगर आपके आज से कल तक भी सारे डिस्ट्रिक्ट का स्कूल अलॉटमेंट हो जाता है तो एक से दो दिनों में विद्यालय पदस्थापन आपको भी मिलना प्रारंभ हो जाएगा, तो आपके लिए दिक्कत नहीं है। लेकिन बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं जिनके ज़िले से अभी तक आवंटन ही नहीं हो पाया, तो उनको तो अभी टाइम लगेगा। तो चलिए फ़िलहाल इस वीडियो में जो आप सभी का कमेंट आया था तो वो मैंने यहाँ पे रखने का प्रयत्न किया और साथ ही इस रिलेटेड हम लोग ट्विटर पे चलिए हैशटैग लगा के आज हम लोग जो है मैसेज संदेश जो हम लोगों का प्रॉब्लम्स है वो भेजने का प्रयत्न करेंगे और साथ ही आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ट्विटर अकाउंट पे जुड़े, जो कि आपके स्क्रीन पे भी दिख रहे हैं अभी भी। तो उसी पे चलिए हम लोग बात करते हैं इस रिलेटेड क्या डिसाइड लिया जाए।